दोस्तों स्वागत है आपका एक बार फिर। फ्रेंड, यहाँ पर हम डेली बेसिस पे द हिंदू को बहुत अच्छे से एनालाइज करते हैं। यहाँ पर हम मेंस को भी लेके साथ में पीटी को लेके एक बहुत ही क्रिस्प समरी के साथ आपको समझाने की हम कोशिश करते हैं। मैं ये नहीं कहता कि आपको न्यूज़पेपर नहीं पढ़ना चाहिए, आपको जब भी टाइम मिले एटलीस्ट आप न्यूज़पेपर खुद भी पढ़ते रहें, क्योंकि हम फिलहाल क्रस ही आपको जो है बताते हैं। यहाँ हम दो मॉड्यूल फॉलो करते हैं, एक, एक तो मतलब जिसके अंदर पीपीटीज के थ्रू आपको पूरी चीज़ें बताते हैं, जिसके अंदर आज भी न्यूज़ काफ़ी ज़्यादा है तो उसको थोड़ा समझने की कोशिश करेंगे जीएस पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से, पीटी के पॉइंट ऑफ व्यू के हिसाब से, मैपिंग के हिसाब से, तो वो सारी चीज़ें हम लेके चल रहे हैं। और एक मॉड्यूल के अंदर हम आपको न्यूज़पेपर की समरी भी समझाते हैं, ताकि कोई बच्चा का न्यूज़पेपर नहीं पढ़ पा रहा है किसी कारणवश से, उसको भी लेके चलते हैं। साथ में एक इनिशिएटिव अभी जो 1 अगस्त से स्टार्ट होगा मेरे के द्वारा, जिसमें हम आपको एडिटोरियल की समरी समझाने की कोशिश करेंगे कि जिसके अंदर एडिटोरियल्स में आपको क्वेश्चन फॉर्मेट भी बना के देंगे कि ये क्वेश्चंस मतलब ये कर सकते हैं। साथ में वीकली रिवीजन भी हमारा आता है, जैसे कि रात को ही मैंने वीडियो डाली, आज फिर आपको जीएस पेपर 3 और जीएस पेपर 4 की वीडियो मिल जाएगी, पीटी की मिल जाएगी, तो हमारा मॉड्यूल हमारा कंप्लीट होता चला जाएगा। सर पे कफन बांध चुका हूँ, मैं नहीं रुकने वाला। आप लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा डेली बेसिस पे खुद के नोट्स बना रहे हैं तो उससे अच्छी कोई चीज़ नहीं है। ब-, कुछ लोग आलसी हैं तो वेट करें, हम आपको पीडीएफ 1 तारीख को या फिर 31 तारीख की रात को, जिस दिन संडे है उस दिन हम आपको जो है पीडीएफ प्रोवाइड करा देंगे, बिल्कुल बहुत अच्छे एक डिसेंट मैनर में, 50 से 60 पेज के अंदर। तो चलिए फिर आज के न्यूज़पेपर को स्टार्ट करते हैं और आज जो है समझने की जो कोशिश करते हैं, आज 29 जुलाई 2022 जो हमें देखने को मिलती है। आज का न्यूज़पेपर देखें, अगर ओवरव्यू बोलूं तो यस, आज काफ़ी सारी न्यूज़ हमें देखने को मिली। वुमेन्स को लेके भी काफ़ी बात हुई, हमें ये भी पता चला कि केयरलेस को लेके भी क्या बात हुई। इथिकली हमारे पास जीएस पेपर 4 में भी एक हमें क्वेश्चन देखने को मिल रहा है यहाँ पे कि आज जीएस पेपर 4 को भी कैसे कनेक्ट कर सकते हैं। और साइमल्टेनियसली अगर बात करें तो जीएस पेपर 3 की भी हमें एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ हमें जो है देखने को मिलती है। तो आज के प्रोग्राम में पहले समझ लो, पहले मैं आपको प्रोग्राम समझा दूं कि आज के प्रोग्राम में क्या आज होगा। तो इसमें अगर हम देखें तो काफ़ी सारी न्यूज़ हमें जो देखने को मिल रही है, ठीक है। तो इसको हम बाद में देख, पहले हम पहले चलते हैं न्यूज़पेपर की तरफ। एक मिनट, हाँ देखो फ्रंट पेज की न्यूज़ है। अगर हम देखें अभी हुआ क्या है, कांग्रेस के लीडर हैं अधीर रंजन, ठीक है, ध्यान से समझना, ये बहुत अच्छी न्यूज़ है। कांग्रेस के एक लीडर है अधीर रंजन, ठीक है, मतलब एमपी हैं। तो इन्होंने हमारे जो माननीय राष्ट्रपति जी हैं, जो अभी हमारी द्रौपदी मुर्मू जी हैं, उनको लेके उन्होंने ये बोला कि वो राष्ट्र की पत्नी है। ध्यान से समझना स्टेटमेंट को। इन्होंने ये बोला कि वो राष्ट्र की पत्नी है, तो कहीं ना कहीं एक टॉप कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट को लेके इस तरह की बकवास करना, मैं क्लियर कट बात करूंगा आज, इस तरह की बकवास करना एक टॉप राष्ट्रपति पोस्ट है, फर्स्ट नागरिक हमारे देश का, और उसके बारे में अपशब्द कहना, ये सच में बहुत ही बहुत निंदा करने वाली बात हमें देखने को मिलती है। यहाँ पे हुआ ये है कि ये बोल रहे हैं कि मैं माफी मांगूंगा तो मैं राष्ट्रपति के सामने मांगूंगा, मैं बीजेपी के पक्ष में नहीं हूं, बीजेपी जैसा बोलेगी मैं नहीं करूंगा, लेकिन मैं राष्ट्रपति के आगे माफी मांग लूंगा। लेकिन बोला तो उन्होंने सबके सामने ही है। ये भी बोल सकते थे इस काउंट, इस इतना बड़ा ट्रिगर जो भी किया है इस चीज को लेके, पॉलिटिकल न्यूज है ये, हमारा जीएस पेपर टू से कनेक्ट होगा, ध्यान रखना, क्योंकि किसी के प्रति समानता भी तो हमें अगर बात करें तो हमें दिखानी पड़ती है। यार इतनी बड़ी पोस्ट आप ऐसे थोड़ा बोल दोगे यार लल्लू बंजू है, we should also give a respect. तो उसी केस में यहाँ पे इन्होंने ये बोला कि नहीं मैं किसी के दबाव में नहीं आऊंगा, मैं अपने हिसाब से माफी मांग लूंगा। अगर चाहते तो ये मुद्दा ज्यादा उखड़ता नहीं, अगर मेरी बात, अगर ये थोड़ा दिमाग लगाते, थोड़ा दिमाग को खोलते, बोल देते यार टंग ऑफ स्लिप है, दैट्स इट, गलती हो गई, माफ कर दो, वही बात वही मुद्दा खत्म हो जाता। लेकिन इन्होंने ये बोला कि नहीं ऐसा कुछ नहीं है। तो यहां से आपको केस ऑफ इवेंट आपको देखने को मिलता है। ये है एक तरह से आप बोल सकते हैं केस स्टडी भी इनडायरेक्टली कि पॉलिटिशियन को भी अपनी मर्यादा में रह के कॉन्स्टिट्यूशनल पोस्ट के प्रति सम्मान दिखाना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप इस तरह से बातें करेंगे तो कल को बहुत कुछ चीजें मतलब कि उल्टी सीधी हो सकती हैं। हालांकि हमारे प्रधानमंत्री, माननीय प्रधानमंत्री को भी बहुत लोग कुछ कहते हैं, ओवैसी साहब जो हैदराबाद के निजाम जो बैठा है, ठीक है, क्या है वो मुस्लिम वोटर से जीतता है, फ्रैंकली अगर मैं बात करूं तो, क्लियर कट बात करूं तो, तो वो जिस तरह से अपशब्द कहता है, ये तो शुक्र मनाओ कि ओवैसी साहब इंडिया के अंदर हैं, और हम अब जो मैक्सिमम अगर बात करें तो यहाँ की जो पॉपुलेशन है 80 परसेंट, 79.89% अगर बात करें तो जो पॉपुलेशन हिंदू है वो टॉलरेट कर रही है, बस ये बात मैं कर। तो इस तरह की बातों को कहना एक at least we should also give a respect, at least उस व्यक्ति की नहीं तो कम से कम हमें उस पोस्ट की तो हमें रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो ये सब चीजें हैं, ये अभी बहुत बड़ा बवाल मचा पड़ा है, तो इसमें बस यही बताना था कि ये ये कंट्रोवर्सी है। यहाँ से आप कभी भी इन फ्यूचर में अगर मान लो कि सजेशंस लिखते हैं राष्ट्रपति को लेके या फिर पॉलिटिशियन को लेके भी अगर आपको सजेशन लिखते हैं तो वहां पर ये वाला पॉइंट जीएस पेपर टू के उसमें डायरेक्ट आप इस, इस इवेंट को भी आप जिक्र में एक छोटे से एग्जाम्पल के तौर पर आप इसको डाल सकते हैं। बाकी तो हटाओ, ये कुछ भी नहीं है, ठीक है। ये क्या हो गया भाई, एक मिनट, हाँ तो देखो यहाँ पे अब ये है बाइडन और जो वहाँ के चाइना के जो राष्ट्रपति हैं, होल्ड टॉक, ठीक है, जो एम्ड ताइवान अगर बात करें तो रो में कंसर्ट, देखो कंटेस्ट में यहाँ पे सुर्खियों में इसलिए न्यूज में है ये कि अभी ताइवान के अंदर मीटिंग होनी है, ठीक है। अभी वहाँ की जो थर्ड मोस्ट टॉप पोस्ट जो नैन्सी हैं, ठीक है, वो भी ताइवान को जो विजिट करेंगी।
तो ताइवान चीन ये कहता है कि Taiwan is integral part of China. वो ये कहता है कि वन चाइना वन पॉलिसी के तहत ताइवान जो है चाइना का पार्ट है, लेकिन ताइवान कहते हैं हम नहीं मानते चाइना को। लेकिन इसके पीछे भी चाइना ने बहुत तगड़ी राजनीति ये खेली, बहुत ही इकोनॉमिक राजनीति ये खेली है। उन्होंने पहले ही क्लियर कट बोलते हैं अपने, जब कोई अगर कोई किसी चाइना के साथ संबंध बनाएगा तो वो पहली बात ही बोलते हैं कि हम बिजनेस आपसे जब ही करेंगे जब आप ये मानोगे कि हम वन चाइना वन पॉलिसी के साथ हैं, यानी कि चाइना के साथ आप खड़े हैं वन चाइना वन पॉलिसी के अंडर। भारत है, भारत ने भी इस चीज का स्टैंड ले रखा है कि क्योंकि देखो जब भी तो बिजनेस हो रहा है, कुछ छुटपुट दो से तीन चार जो ताइवान को एज ए कंट्री के तौर पे देखते हैं, अदरवाइज उसको नहीं देखते। अब यहां पर देखो, यहां पर इस, हमें दूसरे एंगल से समझना पड़ेगा कि चाइना ने यह बोला है कि बेटा अगर तुम हमारे टेरिटरी में ताइवान को, अगर तुम नैन्सी को लेके आए तो उसके कॉन्सिक्वेंस यानी उसके प्रभाव को झेलने के लिए भी आपको मतलब कि जिगरा रखना पड़ेगा। अब यहां पर बात पता किस चीज की, यहां पे बात है सर्वोच्चता की, यानी कि टॉप लीडर की, कि अब धीरे धीरे जो चाइना अपनी इकोनॉमिक दम पे अब जिस तरह से वो आगे बढ़ रहा है तो कहीं ना कहीं यूएसए के आगे आसपास वो देखने को, मानता हूं यूएसए हार्ड पावर है। हार्ड पावर का सॉफ्ट पावर में ये फर्क होता है, हार्ड पावर जो घर में घुस के मारता है, सॉफ्ट पावर में ये है कि हाँ अपने पड़ोसी देश में घुस गया या फिर इधर घुस गया तो उसको हम सॉफ्ट पावर के तौर पर, मतलब कि अभी हार्ड नहीं है, सॉफ्ट है, मतलब कि हाँ मिलिट्री है, एक्शंस कर सकता है, लेकिन लिमिटेड वे में, नॉट अ एक्सट्रीम वे में जिस तरह से अमेरिका कर सकता है, ठीक है। तो उसी कंडीशन में अब यहाँ पे जो बात आ रही है, अब कहीं ना कहीं दूसरे इवेंट से अगर देखें तो यहाँ पर अब चाइना अपने प्रति ये दिखाना चाहता है कि मैं भी एक सुप्रीम लीडर की तरह इस पूरे वर्ल्ड पर राज कर सकता हूं। अगर अमेरिका ने इसकी बात मान ली, ध्यान से समझना, अगर अमेरिका ने इसकी बात मान ली तो समझ जाना कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली वे में हमें ये बात पता चल जाएगी चाइना जो है अब धीरे धीरे टॉप पे हमें नजर आता ना। और मुझे जहां तक लगता है अमेरिका नहीं मानेगा, अमेरिका मीटिंग जरूर करेगा। देख बाकी इवेंट है, फ्यूचर में होगा, देखते हैं आगे क्या निकल के आता है। तो ये पूरा हमें देखने को मिलता है। फिर पार्था चटर्जी दीदी दीदी के घर से करप्शन के चार्जेस निकल रहे हैं बंगाल के अंदर से, तो ये आप पढ़ सकते हैं एज ए इवेंट के तौर पे, जस्ट पढ़ें, nothing and no need to write anything, इसमें कुछ लिखने की जरूरत नहीं है। पचास करोड़ की भाई कैश और ये सारी ज्वेलरीज, फ्लैट के पेपर्स मिले हैं, तो समझ सकते हैं कि दीदी के दामन में भी कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ काला देखने को मिल रहा है। तो ये सब चीजें हैं, तो इसका चाहे तो आप पढ़ सकते हैं, नथिंग एल्स। ये भी पढ़ने की न्यूज़ है, इसमें क्या इसके नोट्स बनाने चाहिए? नहीं। नेक्स्ट, इसके भी नोट्स नहीं बनाने चाहिए, ठीक है। एक मिनट, फिर सेकंड पेज पे आए तो कुछ खास नहीं है, ठीक है, सब इधर उधर की चीजें हैं। यहाँ पर सिर्फ एक कोटेशन निकल के आया है जो हमने कल बात करी थी कि central lie on jobs expose. जिस तरह से सेंट्रल हमने कल कंटेस्ट में देखा था कि सेंट्रल ने 2014 से लेके दो हज़ार <clears throat> इन्होंने, हमने कल देखा था 2014 से लेके 2021 तक कुछ सात लाख बाईस हजार नौकरियां जो सेंट्रल ने मतलब प्रोड्यूस करी हैं। लेकिन यहाँ पे आम आदमी के पार्टी कहते हैं ये सब बकवास है। वो ये कहते हैं कि भाई मोदी के टाइम, मोदी जी के टाइम में सबसे ज्यादा बेरोजगारी देखने को मिली। हम इस चीज को मानते हैं कि मोदी जी के टाइम में सबसे ज्यादा बेरोजगारी हमें देखने को मिल रही है, लेकिन भैया इसके पीछे ग्लोबल सिनेरियो भी तो देखो ना यार, कोविड भी तो आया है। तो कोविड जब आया दो साल तो वही खा गया, तो कहां से नौकरियां मिलेंगी? वहां तो जान बचाने के लाले लगे पड़े थे, नौकरी तो क्या नाम है बहुत दूर की बात है। तो जिसके कारण हमें यह समझना पड़ेगा कि हमें ग्लोबल सिनेरियो भी समझना पड़ेगा। अगर हम मोदी जी का क्रिटिसिज्म करें तो हमें सारे एस्पेक्ट्स को समझना भी पड़ेगा कि क्या है, आखिर फेलियर क्यों हो रही है चीजें। तो इस वजह से ये बोलते हैं कि 45 साल में हाईएस्ट एम्प्लॉयमेंट रेट हमें जो है देखने को मिल रहा है, तो कैसे कह सकते हैं बीजेपी वाले कि इनको इन्होंने इतनी सारी नौकरियां दी। लेकिन जो डेटा तो गलत नहीं बोलता ना, जो हमारा गवर्नमेंट का जो एनएसएस जो एनएसओ का जो डेटा है हमारा, वो तो गलत नहीं बोलेगा। तो इसलिए इसको पढ़ें, जस्ट दैट्स इट. लिखना चाहो तो थोड़ा एज ए काउंटर पार्ट में लिख सकते हो कि भाई हाईएस्ट अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी जो हमें देखने को मिल रहा है, तो ये आप चाहें तो लिख सकते हैं। मैंने इसको डिस्कशन जोन में नहीं इंक्लूड किया क्योंकि ये चीज़ें जो छुटपुट चीज़ें होती हैं और ये चीज़ें जो है आती रहती हैं। नेक्स्ट <clears throat> आगे बढ़े थोड़ा सा, फिर इसके बाद दोस्तों पेज नंबर थ्री पे date for clearance lapse Delhi CM Singapore visit off, ठीक है, एलजी ने बोल दिया भैया नहीं जाना है, तो इस पर इनका टसल चल रहा है। तो अभी ये ची-, चीख रहे हैं, चिल्ला रहे हैं कि नहीं हमें जाना चाहिए। एलजी बोलते हैं कि नहीं भैया आपके, आप स्टेट रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, तो आप अगर इस तरह से जाओगे तो चीज़ें दिक्कत, दिक्कत होंगी। तो उसी चीज़ को लेकर टसल अभी हमें देखने को यहाँ पे मिल रहा है। फिर इसके बाद और तो कुछ खास नहीं है इस पेज पे। पेज नंबर फोर पे अमरनाथ को लेके कभी क्वेश्चन नहीं आता, चाहे वो हिंदू हो चाहे वो मुस्लिम हो, इस तरह से क्वेश्चन UPSC या स्टेट पीसीएस के अंदर कभी नहीं पूछे जाते। तो इसको सिंपली ये इस चीज़ को आप बिल्कुल अवॉइड कर सकते हैं। ये पेज है, सिर्फ इंटरेस्ट है तो पढ़ो, ना तो छोड़ो। मेट्रो प्लस में कुछ खास नहीं है। फिर इसके बाद पेज नंबर सिक्स स्टेट्स में अगर देखें तो हमें कुछ खास नहीं मिला, सब ऐसी इधर उधर की बातें हैं, सब इधर उधर की बातें हैं और कुछ नहीं है, ठीक है। फिर इसके बाद दोस्तों <clears throat> पेज नंबर सात पे तो ऑफकोर्स यही सारी चीज़ें हैं, मिसिंग सर्च, स्कॉर्पियो <laughs> नई गाड़ी आ गई है, ठीक है। सर, अभी हम इसके बारे में डिस्कस नहीं कर रहे हैं एडिटोरियल पेज के ऊपर, क्योंकि इन फ्यूचर में डिस्कस करेंगे तो मैं आपको बताने की कोशिश करूंगा कि क्या एडिटोरियल में क्या हमारे लिए काम का है, क्या क्या नहीं है। अब हम आते हैं टेक्स्ट एंड कंट्रास्ट में, ये हमारे लिए थोड़ा सा अगर हम बात करें तो इंपॉर्टेंट हमें जो है देखने को मिलता है। तो टेक्स्ट एंड कंट्रास्ट में समझने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर एक न्यूज़ निकल के आई है, देखो ये लिखने की जरूरत नहीं है दोस्तों, देखो ऐसा नहीं होता कि आपको हर एक न्यूज़ लिखनी होती, नहीं, कुछ चीज़ें चलती हैं जो आपको र-, बस थोड़ा सा, हाँ हाँ भी हमें, जैसे कि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ स्कीम जो 2014 में जो अगर हम बात करें तो जो लॉन्च हुई थी, भाई सच में बहुत अच्छी स्कीम है।
अगर हम बात करें तो भाई उससे कहीं ना कहीं देश में आज के समय बहुत ज़्यादा महिलाओं को लेके, इवन हरियाणा में अगर हम बात करें जिसमें अगर बात करें वुमेन्स को लेके बहुत ज़्यादा अबॉर्शंस किए जाते थे, मतलब बच्ची हुई जन्म से मार दिया, ठीक है, ऐसा की चीज़ें होती थी। तो अब इस चीज़ पर रोक लग रही है। इवन अगर बात करें मेट्रो सिटीज़ में, मैं ये कह सकता हूँ कि बच्चों मतलब कि वही ना स्कैन करके अल्ट्रासाउंड करके पता कर, लिंक पता कर लेना, ये चीज़ें हाँ मैं मान सकता हूँ कम हुई है। मैं ये भी नहीं कह रहा कि बिल्कुल ही कम हुई है, पर यस मैं बोल सकता हूँ कि 100 में से करीब मान के चलो 80% पे तो रोक लग चुकी है। तो ये चीज स्कीम्स है, ये बोलते हैं कि इससे थ्रू मान के चलो कि बहुत ज्यादा इस पे बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ पे बहुत ज्यादा एक्सपेंडिचर खर्च हुआ है। ये हिंदू वाले ये कहते हैं कि भाई इस पे करीब मान के चलो 740 करोड़ रुपए के हिसाब से अगर बात करें तो मतलब यहाँ पे जो एक्सपेंडिचर जो है खर्च हुआ है इसकी, इस, मतलब इसको मीडिया एड दिखाने में सिर्फ भाई 740 करोड़ रुपए खर्च तो हुए हैं, लेकिन आप ये भी तो देखो ना कितना फायदा भी हुआ है। एक देश में आप जब आप टैक्सी कैब में बैठते होंगे ओला उबर में, तो आपको ये पता चलता होगा कि टैक्सी के पीछे लिखा रहता होगा बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ। तो बहुत एक अच्छा स्लोगन हमें देखने को मिलता है और कहीं ना कहीं आप बेटियों को भी बहुत अच्छी रिस्पेक्ट दी जा रही है। भाई UPSC में तो झंडे गाड़ रखे हैं तो <laughs> क्या बोलें, ठीक है। तो ये अगर बात करें एड एक्सपेंशन, इन्होंने ये बोला है कि 54% के आसपास इन्होंने बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ को इतना ज़्यादा इन्होंने 700 गवर्नमेंट का रेवेन्यू वेस्ट किया, ये किया, नहीं ऐसा कुछ नहीं है। आपको पॉजिटिव एस्पेक्ट भी समझने पड़ेंगे कि इससे कहीं ना कहीं मतलब कि अगर बात करें तो जागरूकता भी तो समाज के अंदर फैल रही है। पहले वुमेन्स को, महिलाओं को एक दूसरे नजर से देखते थे, अब इनको एज ए एक सशक्तिकरण की तरह से देखते हैं, नहीं यार मेरी बेटी है तो डेफिनेटली काम करेगी इन फ्यूचर में, कोई दिक्कत नहीं है, लड़का कमाए ना कमाए लड़की जरूर कमा के देती है। तो ये चीज हमें यहाँ पे इस, इस कैंपेन को लेके जो यहाँ पे बात करेगी, ये बोलते हैं कि 405 डिस्ट्रिक्ट के अंदर इन्होंने मतलब जो भी एनालाइज किया है तो इतना पैसा इसमें लगा। नेक्स्ट जो टसल हमें देखने को मिलता है, पहले ये है सी सीवीड प्रोडक्शन। सीवीड क्या होता है? समुद्री घास होती है, समुद्री शैवाल बोल सकते हो आप। तो इसको आज हमने मेंस के लिए जीएस पेपर 3 के अंदर बहुत अच्छे से डिस्कशन करेंगे, इसको बहुत डिटेल में देखेंगे, चुनौतियां क्या है, क्या है सीवीड, कैसे है, क्या इंपैक्ट है, क्या समस्याएं हैं, क्या गवर्नमेंट स्कीम्स हैं। तो इसको एज ए आज जीएस पेपर 3 का मेंस का हम क्वेश्चन जो है यहाँ पे देखने की जो कोशिश करेंगे। बाकी एक ग्रीन एनर्जी प्रोजेक्ट है जिसके अंदर बोले तो 6.2 बिलियन डॉलर अगर बात करें तो आपको ओएनजीसी ने इन्वेस्ट करने की कोशिश कर रहा है। तो अगर रिन्यूएबल एनर्जी में सोर्स में अगर इन्वेस्ट कर रहा है तो बहुत अच्छी बात जो हमें कुल मिला के जो देखने को हमें मिलती है। तो ये इसमें था। अब आते हैं इस पे। भाई देखो अभी क्या है, तुनिशिया को लेके इन्होंने अभी देखो आप तुनिशिया को लेके बात हो रही है क्योंकि हल्का सा टसल ये चल रहा है। बस कंटेस्ट को समझो, इसको लिखने की जरूरत नहीं है क्योंकि ना ये इस तरह की न्यूज हमारे, ठीक है जीएस पेपर 2 का पार्ट है, अफ्रीका के अंदर टुनिशिया है, ठीक है हम इसको कवर करेंगे आज, ऐसी बात नहीं है, लेकिन इतना डिटेल में नहीं घुसना। मैं आपको सिंपल सी एक बात में समझाने की यहाँ पे कोशिश ये करूंगा कि जब अब अरब स्प्रिंग स्टार्ट हुआ 2011 में, ठीक है, तुनिशिया से स्टार्ट हुआ, फिर उसके बाद 2011 से लेके वहाँ पे फिर भाई दो, अगले मतलब 2011 में स्टार्ट हुआ अरब स्प्रिंग। फिर उसके बाद 2012 में वहाँ पे जो भी उनके 1985 से जो भी प्रेसिडेंट थे उसको उठा के लोगों ने दूसरा प्रेसिडेंट बना दिया, ठीक है, कि वो नहीं भाई वोट देंगे, प्रो डेमोक्रेसी के हिसाब से चलेंगे, ये सारी चीज़ें चलेंगी, ठीक है, चीज़ें अच्छे से हुई। 10 साल का क्रक्स ये निकलता है कि वहाँ के लोग बेरोजगार ज़्यादा हो रहे हैं। तुनिशिया बहुत अच्छी कंट्री है, मतलब बात करें तो वहाँ इटली बहुत पास है, लोग तो इलीगल इटली भी चले जाते हैं, मैं दिखाऊंगा मैप के थ्रू। जैसे कि मान लो अगर ये अफ्रीका है, एक मिनट, अगर मान लो जैसे कि फॉर एग्जांपल ये, ये मान लो जैसे कि अगर ये, ये अफ्रीका है, ठीक है, और यहाँ पे फिर सी है और यहीं पे इटली है, तो यहाँ पे ये कंट्री है तुनिशिया यहीं, ठीक है, दो उसके दो कंट्री के साथ बॉर्डर लगते हैं, आई थिंक लीबिया के साथ लगता है और एक मुझे देखना पड़ेगा। तो इस कंट्री में अगर देखें तो तुनिशिया में अभी अब ये चल रहा है कि अब यहाँ पे इलेक्शंस होंगे, इलेक्शंस होंगे तो यहाँ पे ये बताने की जो कोशिश करी जा रही है, देखो इसका पूरा क्रक्स समझो तो दो, हाँ मैं सॉरी मैं यहाँ पे था कि फिर उसके बाद प्रो डेमोक्रेसी प्रेसिडेंट चेंज हुआ, फिर उसके बाद सैयद आए, ठीक है, उसके बाद उन्होंने काम किया, फिर कोविड आ गया तो कोविड के कारण और हालत खराब हो गई, तो जिसके कारण इनका फॉरेन, फॉरेन रिजर्व बहुत ज़्यादा पैनिक हो गया, यानी कि इनके पास इतना पैसा नहीं है और ये चीज़ें मतलब काफ़ी कंगाली के कगार पे जो खड़े पड़े हैं। अब यहाँ की जनता ये चाहती है, यहाँ की मेमोरेंडम में ये चाहती है कि नहीं पहले जैसी चीज़ें आ जाएं, एक मतलब कि प्रेसिडेंट को बहुत ज़्यादा यहाँ पे जो है ये बोल रहे हैं, यहाँ की जनता कह रही है कि नहीं पावर देनी चाहिए ताकि वो सारे काम जो है मतलब बढ़िया से कर सके और सारी चीज़ें अच्छे से कर सके। तो इसी चीज़ को लेके कुल मिला के अगर हम बात करें तो इसी चार्टर को लेके कुल मिला के यहाँ पे जो है बात यहाँ पे जो है करी जा रही है कि ठीक है कि, कि, कि लाइक इंटरनेशनल मतलब यही कुल मिला के मतलब यही कंटेस्ट जो हमें कुल मिला के हमें यहाँ पे समझने के यही हमें समझने को आता है। बाकी अभी इलेक्शंस होंगे, क्या इसका निकलेगा, किस तरह से निकलेगा, ये सारी चीज़ें होंगी तो देखते हैं फिर आगे कि क्या है किस तरह से है। फिर नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं दोस्तों, <clears throat> इसमें हमें ये देखने को मिलता है, हमारे लिए आज ये इंपॉर्टेंट है, इसमें से कुछ चीज़ें डिस्कशन जोन में हमने कन्वर्ट किया है, इसको मैंने as a data point of view के हिसाब से देखा है। तो इसमें आज हम ये देखेंगे कि हमारे पास टेली डेंसिटी कितनी है कितनी नहीं है, ग्रामीण क्षेत्र में कितनी हमारी टेली डेंसिटी, तो इसको डिस्कशन जोन में अच्छे से देखेंगे। हालांकि इसमें एडीआर के बारे में बात करी गई है, यानी कि अगर बात करें तो एजी, एजीआर, सॉरी एजीआर, ठीक है, एडजस्टेड, uh, ग्रॉस रेवेन्यू, तो इसको हमने पीटी पॉइंट ऑफ व्यू के लिए भी रखा है, ठीक है, तो इसको आज थोड़ा सा हम जो है समझने की कोशिश करेंगे। साथ में ये, ये कहते हैं कि जब भी रिसेंटली देखा, कल हमने देखा कि जो बीएसएनएल के लिए एक पैकेज लॉन्च हुआ है 1.4 लाख करोड़ का, कि एक तरह से जीन मतलब दोबारा से उसमें ऑक्सीजन डाली जा रही है कि उठ जाए बीएसएनएल, ठीक है, आई डू एक्सेप्ट इट, ठीक है, कोई अच्छी बात, अच्छी बात है। लेकिन आज के समय मुझे नहीं लगता कि गवर्नमेंट को इसमें आना चाहिए। अगर मैं अगर अपने व्यूज दूं, देखो रीजन है, यार प्राइवेट कंपनी है, ठीक है, सीसीआई को डाल दो उसके ऊपर, जो हमारा ट्राई है, ठीक है, ट्राई को ऊपर रखो कंट्रोल एंड वॉच के लिए कि रेट्स ज़्यादा ना बढ़े ताकि खून ना पी पिए, या फिर जो भी मर्जिंग है केस उस पर नज़र रखें। बीएसएनएल को जीवित करके इतना पैसा इन्वेस्ट करना बेटर है, बेटर है प्राइवेट सेक्टर्स में हम एक चार्टर, एक मतलब एक ऐसा एक मतलब बिल पास करें जिसके अंदर वहाँ पे एक मैंडेटरी क्लॉज डालें कि जो दूर दराज इलाके हैं वहाँ पर भी अगर बात करें तो प्राइवेट वालों को सिग्नल देने पड़ेंगे, जब भी जाके जो है इनको लाइसेंस रिन्यू किया जाएगा या फिर कोई और भी चीज़ें जो रिन्यू करी जाएंगी। जैसे कि फॉर एग्जांपल अगर मान लो कोई वो ट्रैवल एरिया में नहीं जाना चाहता है, कोई जंगलों में अब टावर नहीं लगाना चाहता है, तो झारखंड का मान लो रांची सर सर्कल है, रांची में कितने लोग होंगे, मोर देन फिफ्टी लाख से आसपास रांची में लोग रहते होंगे, तो बस वहाँ पे बोल दो अगर तुम वहाँ नहीं लगाओगे तो तुम्हें यहाँ का सर्कल का जो लाइसेंस नहीं मिलेगा। तो मजबूरी में क्या होगा, प्राइवेट वालों को लगाना पड़ेगा। तो ऐसे अगर हम करें तो हम अपने पैसे को जो है बचा भी सकते हैं। ये मेरे अपने व्यूज हैं, व्यक्तिगत विचार हैं जो मुझे जहां तक लगता है, क्योंकि देखो सरकारी काम में I do एक्सेप्ट सारी चीज़ें सरकारी नहीं होनी चाहिए, कुछ हद तक ही सरकारी होनी चाहिए, ज़्यादा से ज़्यादा सारी चीज़ें होंगी तो उसके लिए भी कहीं ना कहीं फिर दिक्कतें हमें जो है देखने को मिलती हैं। मैं ये जरूर समझता हूं कि ठीक है सरकार एक लिमिट तक रह, अपना काम धंधा करे, उसके बाद बेटर है कि उस पर कंट्रोल करे, कंट्रोल करें। जैसे कि आज के समय क्या हमने ए आई आई को देखा, हमने एविएशन सेक्टर को देखा, एयर इंडिया को हालांकि बेस टाटा ने खरीद लिया, अब जो वहाँ पे डीजीसी है वो बन गया, वो कंट्रोलर है। अभी जैसे स्पाइस जेट को उन्होंने डी ग्राउंड किया कि नहीं तुम नहीं उड़ाओगे क्योंकि तुम्हारी सेफ्टी नॉर्म्स नहीं, तो इस तरह से कंट्रोल करे तो मुझे लगता है कि इससे ज़्यादा फायदा होगा। अब 1.45 करोड़ को अगर हम किसी सोशल स्कीम में डाल दें, ठीक है, हम किसी सोशल या इकोनॉमिक स्कीम में डाल दें तो उससे गरीबों को बहुत ज़्यादा फायदा होगा, रादर देन जियो एयरटेल जो भी वोडाफोन वाले जो भी काम कर रहे हैं ठीक करें, इन पर कंट्रोल करके रखें। मैं ये नहीं कह रहा कि कंट्रोल नहीं हटाना, क्योंकि प्राइवेट कंपनी है, इनका काम यही होता है कि ये अपना मैक्सिमम प्रॉफिट ही चाहती है, कंपनी कस्टमर जाए भाड़ में, लेकिन कंट्रोल करके रखें, चीज़ अच्छी रखेंगे, ठीक है। तो ये व्यू था मैंने आपको बताया, तो इसको हम डिस्कशन जोन में भी जब थोड़ा सा देख लेंगे। फिर इसके बाद फालतू है ये सब हटाओ, ठीक है, कुछ खास नहीं है इसमें। <coughs> फिर अगेन वही पॉलिटिकल इशू, वही इसी को लेके जो मैंने अभी स्टार्टिंग में बताया था आपको, जो पहले जो थी एमपी को लेके वो भसड़, जो अधीर रंजन को लेके भसड़ हुई है, तो उसी चीज़ को लेके वुमेन्स को लेके जो है, तो अब वुमेन्स वाले लोग भी जो आगे आ रहे हैं। बाकी राज्यसभा में टसल चल रहा है तो सस्पेंड हो रहे हैं, तो होने दो, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे वही जो चैटर्जी को लेके पार्थ, पार्था चैटर्जी को लेके पचास करोड़ को लेके बात हुई थी। फिर चाइना वॉन्स अगेन पेलोसी, ठीक है भाई, नैन्सी पेलोसी को लेके वॉर्न किया गया है। यहाँ पे ऑब्जर्वेट यही है कि देखते हैं आगे क्या होता है, क्योंकि यहाँ पे मिलिट्री डील हो सकती है इन फ्यूचर में, मिलिट्री फाइट भी हो सकती है अगर, अगर अमेरिका नहीं माना तो कहीं ना कहीं जो है फाइट भी यहाँ पे देखने को हमें जो है मिल सकती है। यही पूरी बात कंक्लूजन, क्या इसको लिखना चाहिए? नहीं, इसको आपको नहीं लिखना चाहिए। फिर अभी देखें तो परवीन का मतलब कि पीएफआई, ठीक है, पीएफआई जो संगठन है वो कहीं ना कहीं हालांकि है तो सोशल दिखाता है अपने आप को, लेकिन वो सोशल संगठन नहीं है, वो काफ़ी ज़्यादा एक्सट्रीम संगठन है। तो दोस्तों ये थोड़ा ध्यान रखिएगा, बाकी मैं कुछ नहीं कहना चाहता इसके ऊपर। देखो कोलंबो, कोलंबो डिनाइज, अगर बात करें रिपोर्ट ऑन चाइनीज शिप्स, अभी हाल ही में देखो इसको भी सिर्फ पढ़ने की न्यू-, न्यूज़ है, कुछ इसमें कुछ खास नहीं है। ये बोलते हैं कंसर्न ये है कि इंडिया वाले बोलते हैं कि भाई चाइना की शिप आपके कोलंबो के पोर्ट पे आ रही है, तो नेवी की शिप्स आ रही हैं, तो हमारे लिए कंसर्न्स है, सिक्योरिटी कंसर्न्स हैं, उसी चीज़ को लेके बात करी गई है यहाँ पे। तो कोलंबिया को, श्रीलंका वाले बोलते हैं कि नहीं भाई ऐसा कुछ नहीं है, ये सब आपके अफवाह है, हमारे तरफ से कंफर्म कर चुके हैं, यहाँ पे कुछ नहीं, हम बहुत ज़्यादा केयरफुली हैं, वहाँ पे नेवी शिप्स जो हैं चाइना की नहीं आ रही हैं। फिर इन्होंने ये भी बोला कि दो हज़ार इक्कीस, दो हज़ार सत्रह में जैसे हबन जो आपका अगर बात करें तो हबन जो मतलब जो पोर्ट है आपका उसको लीज पे दे दिया गया, क्योंकि वो ड्यू टू द मतलब कि चाइना को वो पे नहीं कर पाए श्रीलंका वाले, तो फिर 99 ईयर्स के लिए लीज पे चला गया। इसी की जैसे 2014 में भी अगर बात करें तो उनके सबमरीन को यहाँ पर अगर बात करें तो चाइना के पोर्ट पे, अ, श्रीलंका के पोर्ट पे जो उनको कुछ टाइम के लिए रख, रखा गया था, तो कहीं ना कहीं इंडिया के लिए कंसर्न हमें देखने को मिलता है। यहाँ पे wild life amendment to save entrepreneur को लेके बात करी जा रही है कि भाई वाइल्ड लाइफ, जो वाइल्ड लाइफ जो अमेंडमेंट है उसमें जो है अब थोड़े से अमेंडमेंट किए गए हैं। ये देखो ये किया गया है कि जिससे कि जो ई आई है, जो कुल मिला के जो असेसमेंट है उसको आसान किया जा सके, इन्वायरमेंट को लेके भसड़ ना ज़्यादा हो, क्लियरेंस जल्दी मिल जाए, इसी चीज़ को लेके बात करी गई है। तो इसको थोड़ा सा डिस-, डिटेल डिस्कशन में देखेंगे क्या क्या चेंजेस करे गए हैं, हम क्या सोच सकते हैं एज ए सिविल सर्वेंट के हिसाब से, मतलब as a civil servant aspirant के हिसाब से हम लोग क्या सोच सकते हैं, तो उसी चीज़ को लेके मैं यहाँ डिस्कशन जोन में जो है देखने की कोशिश करूंगा। फिर इसके बाद दोस्तों <clears throat> यहाँ पर again airlines reported seventy four, uh, seven, uh, four seven, four seven eight technical snags in year. वो बोलते हैं कि भाई एयरलाइंस ने 478 टेक्निकल प्रॉब्लम्स बताई हैं टोटल मिला के, सभी तो सारी एयरलाइंस को मिला के लास्ट ईयर से जो है हमारे इस साल जो है कम हमें देखने को मिली है, कुल मिला के क्रक्स हमें जो है यहाँ पे ये देखने को मिलता है। फिर no plan to set up committee to the implement of, uh, like uniform civil service code. तो इन्होंने ये बोला कि भाई ऐसा नहीं कोई, कोई कमेटी नहीं बिठाई गई है यूनिफॉर्म सिविल सर्विस कोड को लेके केंद्र के द्वारा, ये बाकायदा जो है रिजिजू है वो राज्यसभा को बता रहे हैं। India will be become the Vishwaguru only through SAARC. तो यहाँ पर महबूबा मुफ्ती आपको पता होगा ये प्रो पाकिस्तानी है, ठीक है, आपको पता, मैं आपको बता दूं महबूबा मुबू-, अ, महबूबा मुफ्ती की फिलॉसफी, ये लोग इंडिया के साथ नहीं रहना चाहते फ्रैंकली। मैं अगर मैं ओपन, देखो आपको पता होना चाहिए इनकी फिलॉसफी यही है कि इनका पाकिस्तान का बाप है और ये उनके साथ जाना चाहते हैं। ये ना ही अलग कंट्री चाहते हैं, ये चाहते हैं कि भारत जो कश्मीर है वो पाकिस्तान में जाके मिले, इनडायरेक्टली वे में ये यही चाहते हैं। अब खुल के तो बोल नहीं पाएंगे, क्यों? खुल के बोलेंगे तो पता है उठा के मोदी उठा के बंद कर देगा, तो इसलिए इनडायरेक्टली वे में इस सेकुलरिज्म का हलन है, ये है वो है, कुल मिला के यही फिलॉसफी है यहाँ पे। तो ये बोलती है कि तो इन्होंने सार्क का नाम लिया, तो हम सार्क को as a PT point of view के हिसाब से देखेंगे, उस चीजों को जो समझने की यहाँ पे कोशिश करेंगे।
ठीक है। फिर इसके बाद दोस्तों most important part, government worry about the teen जो है प्रेगनेंसी को लेके बात करी गई है, तो इसको हम डिस्कशन जोन में देखेंगे क्या क्या इसमें, अ, कोटेशन में जो हमें देखने को मिला कि भाई टीन प्रेगनेंसी क्यों हो रही है। टीन का मतलब यहाँ पे ये होता है, टीन प्रेगनेंसी का मतलब ये होता है, अगर मैं डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से चलूँ, यहाँ पे हालांकि क्लियर नहीं है डेफिनेशन, इन्होंने डब्ल्यू टी, अ, डब्ल्यू एच ओ के हिसाब से चलूँ तो जो 20 साल के अंदर जो लड़कियां माएँ बनती हैं, आपने देखा होगा मेट्रो सिटीज़ को छोड़ दो, बिहार, वेस्ट बंगाल, महाराष्ट्र के अगर दूर दराज एरिया में चले जाओ तो वहाँ पे लड़कियाँ 18-19 साल में उनकी शादी कर दी जाती है। तो जब शादी कर दी जाती है तो ये आप भी समझ सकते हैं एक साल के अंदर, एक से सवा साल के अंदर बच्चा हो जाता है, तो उसमें उसको वो टीन प्रेगनेंसी के तौर पे जो उसको समझने की कोशिश करते हैं, यानी कि जब लड़कियां 20 साल से कम होती हैं और वो प्रेग्नेंट हो जाती हैं तो उसको यहाँ पे टीन प्रेगनेंसी के नाम से समझा गया। तो यहाँ पे आंकड़े बताए गए हैं कि टॉप पे बिहार है, ठीक है, टीन प्रेगनेंसी को लेके, तो उसी चीज को बहुत बहुत अच्छे से हम जो है डिस्कस करने की यहाँ पे कोशिश करेंगे। कॉन्डोम्स को लेके बात करी गई है, इसको भी बहुत अच्छे से हम डिस्कस करेंगे। Minister promise better policy for the migration, बोल बच्चन है, पढ़ लेना। क्या इसके नोट्स बनाने चाहिए टीन प्रेगनेंसी? यस, बहुत इंपॉर्टेंट है आर्टिकल, इसको आपको जो नोट्स आपको बना के रखने चाहिए। क्या इसके बनाने चाहिए? नहीं, इसको पढ़ के निकल जाओ। फिर एक देखो इथिकली हमारे पास एक ये क्वेश्चन आया जीएस पेपर 4 में लग सकता है कि 39 एमपीज के जो चिल्ड्रंस हैं, ठीक है, उनको मतलब जो 39 जो वहाँ के स्टूडेंट्स हैं, जो क्या नाम है, उनको एक ही सीरिंज से इंजेक्शन मतलब कि जो डोज दे दी गई है कोविड की, एक इंजेक्शन से 39 लोगों को। तो ये क्या है? जो बंदा इंजेक्शन लगा रहा है क्या उसको नहीं पता? क्या उसको नहीं पता कि भाई वो कर रहा है, क्या कर रहा है? वो कोविड नाइनटीन के जो डोज लगा रहा है, आपको पता होगा कि आज के समय तो ऐसे इंजेक्शन भी चल गए हैं जो यूज एंड थ्रो होते हैं, वन टाइम यूज वाले इंजेक्शन भी अब, अब तो आ गए हैं। तो 39 इंजेक्शन लगा देना किसी मतलब 39 लोगों को एक ही इंजेक्शन से, तो सच में कंसर्न हमें इथिकली कंसर्न यहाँ पे देखने को मिलता है। तो यहाँ पे ये सोचो अब अगर if suppose if you were the DM, ठीक है, ऑफ मान लो एमपी के आप इसी क्षेत्र के अगर आप डीएम होते तो इसमें आप क्या करते, आप इसमें क्या स्टेप्स लेते ताकि इस तरह की गलती इन फ्यूचर में भी ना हो, और जिस पे हुआ उस पे आप क्या करते, कैसे एक्शंस लेते हैं। तो ये केस स्टडी अगर हम बात करें तो हमें देखने को मिलती है, और ये आपका जीएस पेपर 4 में आपको जो है देखने को यहाँ पे, तो इसलिए अब इन डॉक्टर्स के खिलाफ एफआईआर दर्ज हो गई है, तो इसलिए ये न्यूज हमें जो है यहाँ पे देखने को जो है कुल मिला के मिलती है। फिर एस सी वॉन्स, ठीक है, पोल प्रोसेस ऑफ महाराष्ट्र को पढ़ लेना और कुछ खास नहीं, 27% ओबीसी को लेकर बात करी गई है, सिर्फ पढ़ने की न्यूज है और कुछ खास हमें देखने को नहीं मिलता। फिर नेक्स्ट चलते हैं दोस्तों, <clears throat> वर्ल्ड पे आते हैं। ये नॉर्थ कोरिया नॉर्थ कोरिया हटाओ, सब फालतू है ये, ठीक है, और कुछ खास नहीं है इसमें। हमें जो इंपॉर्टेंट है वो है यूएनएससी ने अब जो है म्यांमार को लेके जो वहाँ पे भसड़ अभी जो देखें 4 लोगों को जो फांसी की सजा दी जा रही है, तो यूनाइटेड ठीक है, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल ने भी अब इस चीज़ को कंडेम किया है, यानी कि बोलते हैं भाई ये चीज़ें गलत हो रही हैं तो कहीं ना कहीं म्यांमार पर इन फ्यूचर पे स्ट्रिक्ट एक्शंस लग सकते हैं, क्योंकि जब वहाँ के डेमोक्रेटिक लोगों को जब फांसी दी जा रही है, वहाँ के नेताओं लोगों को मिलिट्री के द्वारा फांसी दी जा रही है, तो वहाँ पे फिर बहुत बुरा हाल हमें जो इन फ्यूचर में देखने को मिल सकता है। हो सकता है उस पर इन फ्यूचर में अगर कुछ और ज़्यादा हरकतें हुई तो हो सकता है अमेरिका आगे इंटरफेयर करे, और भारत क्योंकि पड़ोसी देश है तो कहीं ना कहीं भारत को भी इनडायरेक्टली वे में दबाव का सामना करना पड़ेगा, कहीं ना कहीं मिलिट्री एक्शंस में अमेरिका का जो है कहीं ना कहीं जो साथ भी जो देना यहाँ पे पड़ेगा। बाकी और कुछ खास नहीं है, सब इधर उधर की बातें हैं दोस्तों, वो हमारे कोई कोई काम का नहीं है। ठीक है, UPSC पॉइंट ऑफ व्यू के साथ हमारा कोई भी काम का नहीं है। हमारे लिए जो काम का है UPSC पॉइंट ऑफ व्यू के साथ वो है Facebook fails to block hate speech. यहाँ पे रिसर्च निकली, एक रिपोर्ट निकली है दोस्तों, वो ये कहते हैं कि केन्या के अंदर इन्होंने एक रिसर्च मतलब ऐसी किया, मतलब देखने के लिए कि क्या फेसबुक क्या है, मतलब रोक रहा है नहीं रोक पा रहा है। तो उसी कंडीशन में हमें ये पता चलता है कि केन्या के अंदर इन्होंने मतलब जो भी इनके थे मतलब एनजीओ जो है वो रिसर्च कर रहे थे इस पर, उन्होंने कुछ पोस्ट किया बी हर्डेड लिख के, गला काट दूंगा, खून कर दूंगा, तो लेकिन उसको फेसबुक ने नहीं रोक पाया। तो ये पता चला कि उनका थर्ड ये तीसरी बार ऐसा हो रहा है कि फेसबुक जो है अगर बात करें तो हेट स्पीच को लेके जो है ब्लॉक नहीं कर पा रहा है। तो ये आपका हेट स्पीच पे तो ऑटोमेटिक UPSC में मेंस में क्वेश्चन आ भी चुका है जीएस पेपर टू में, तो इसलिए आप इसको एज ए केस स्टडी के तौर पे, एज एग्जाम्पल के तौर पे हमने इसको डिस्कशन जोन पर रखा, हम इसको जो है देखने की जो कोशिश करेंगे। फिर इसके बाद <clears throat> इकोनॉमी में आज कुछ खास नहीं है, लेकिन बस यही है कि देखो पहले इसको समझते हैं। ये बोलते हैं कि oil refinery daily fuel price reset seeing worst year at, मैं वही इतना बढ़ा इतना घटा इतना हुआ हमें पता है। वो ये कुल मिला के मोटा मोटा कंटास ये कहते हैं कि they have change fuel price just six times in the first 111 days में, यानी कि 111 दिन के अंदर ये फ्यूल प्राइसेस जो है छः बार बढ़े हैं, तो चेंज किए हैं। तो इसी चीज़ को लेके फ्यूल प्राइसेस को लेके जो बात करी गई है, इतना बढ़ रहा है इतना घट रहा है, ये हमारे काम का नहीं है। पढ़ना हो पढ़ लो, इंजॉय कर लो, दैट्स इट. लिखने की न्यूज़ है नहीं, पढ़ने की ओनली न्यूज़ है। नोट्स बनाने नहीं बनाने। US recession fear growth as GDP shrinks. अब यूएस के अंदर अगर बात करें तो रिसेशन यानी कि अगर बात करें तो मंदी का टाइम हमें जो देखने को मिला कि सेकंड क्वार्टर में यानी कि मतलब छठे महीने में भी वहाँ पर एक ग्रोथ जो है काफ़ी ज़्यादा अगर बात करें काफ़ी कम देखने को मिली, ओनली जस्ट 0.9%। वहाँ की जो अगर बात करें जो ग्रोथ है दोस्तों, अगर हम देखें तो कहीं ना कहीं 0.9% के हिसाब से जो सिर्फ हमें जो ग्रोथ देखने को मिली है। तो इसमें अब यूएसए को, क्योंकि देखो लगातार छः महीने हो गए हैं बॉस, और छः महीने में भी अगर ग्रोथ ज़्यादा ना निकले, ज़्यादा ना निकले तो चीज़ें जो है दिक्कत यहाँ पे हमें देखने को मिल सकती हैं। तो इन्होंने यही बोला कि भाई स्लो डाउन के चांसेस ज़्यादा लग रहे हैं, क्योंकि इससे अगर बात करें प्राइवेट इन्वेस्टर्स जो है भाग रहे हैं, ज़्यादा इन्वेस्ट नहीं कर रहे हैं, साथ में।
सॉरी दोस्तों, पता नहीं सडनली कैमरा बंद हो गया था, कि शायद तीस मिनट हो। तो इसी के जैसे स्पेक्ट्रम ओकेजन में कंटिन्यू ऑन फ्राइडे को लेके बात करी गई है, तो इतना पैसा मिलेगा, इतना ओकेजन है, तो इसी चीज़ को लेके बात करी गई है। और कु-, और कुछ इस न्यूज़पेपर में आज अगर हम बात करें तो हमें कुछ खास जो है देखने को नहीं मिला। तो चलिए फिर डिस्कशन, अपने डिस्कशन को स्टार्ट करते हैं फटाफट और जो है देखने की जो है कोशिश यहाँ पे करते हैं। चलिए देखिए, देखिए दोस्तों, पहला था कि, अ, एक मिनट, हाँ एक मिनट, यहाँ से है। देखो जैसे कि मैंने आपको बताया, सिर्फ देखो अब मैं यहाँ पे सिर्फ मोटा मोटा एक्सप्लेन करूंगा, आपके सामने चीजें हैं, क्योंकि इससे हम नहीं चाहते किसी चीज। देखो यहाँ पे अभद्र भाषा पर रोक लगाने में फेसबुक विफल है, ठीक है। इसको हिंदी में अगर हम बात करें तो ठीक है, तो इसमें हमें ये देखने को मिलता है दोस्तों कि कुल मिला के कि अब अभद्र भाषा, यानी कि जो अभी मैंने आपको बताया था कि फेसबुक जो है उस पर ट्रायल किया गया एक एनजीओ की, एक एनजीओ ने, non profit organisation Global Witness and Foxglove, ठीक है। तो इन्होंने मतलब रिसर्च करी और उस पर ये, ये चीज़ निकाली कि इन्होंने ये चीज़ मतलब कुल मिला के ये निकाली कि भाई फेसबुक पे हिंसक अभद्र भाषा को केन्या में नियंत्रित जो है नहीं कर पा रहा है। तो जैसा कि अन्य देशों में जैसे चल रहा है तो वहाँ पर केन्या के अंदर जो है नहीं कर पा रहा है। तो इसको पीटी में भी केन्या के मैपिंग को देखेंगे थोड़ा सा कि केन्या को लेकर नाम आया है तो देखेंगे। और साथ में ये, ये फेसबुक की घृणित भाषा का पता लगाने की क्षमता का कहीं ना कहीं तीसरा प्रशिक्षण जो हमें देखने को मिल रहा है। नेक्स्ट चलते हैं। फिर इसके बाद दोस्तों टेली घनत्व को लेकर बात हुई थी, जो याद है वो कंटेस्ट में जो दिख-, देखा था हमने कि रिसर्च जो पूरा बीएसएनएल को लेकर बात करी गई थी। मोटा मोटा देखो इसमें हमें क्या निकल सकता है, ये आप कहाँ डाल सकते हो, ये आप डाल सकते हो जीएस पेपर टू में। जीएस पेपर टू में जब भी पॉलिटिकल की चीजें आए, जब भी हेट स्पीच की चीजें आ जाएं, या फिर आपका अगर इसको आप और कहाँ डाल सकते हो, इसमें इसको आप जो डिफेशन वाला जो लॉ है ना तो उसमें भी आप घुसा सकते हो कि भाई ये अभद्र भाषा पे जो रोक लगानी चाहिए। साथ में इसको एज ए साइबर सिक्योरिटी में भी, as a security, internal security में भी, जीएस पेपर थ्रू में भी जो इसको घुसा सकते हो, क्योंकि हमें हेट स्पीच को रोकना पड़ेगा। अभी हेट स्पीच सोशल मीडिया पे भी होती है, तो इसलिए इसको आप जो है कुल मिला के जीएस पेपर थ्री में भी बहुत अच्छे से साइबर वाला जब भी टॉपिक आता है, इश्यूज वाले आते हैं, फेक न्यूज आता है, जो भी चीजें आती हैं, तो वहां पे जीएस पेपर थ्री में भी आप इसको जो घुसा सकते हो, ठीक है। मैं आपको सारे डायमेंशन आपको बताने की कोशिश यहाँ पे कर रहा हूँ। अब आता है दोस्तों टेली, टेली घनत्व। तो टेली घनत्व का मतलब हो गया टेलीफोन को लेके बात करी गई है, यानी कि जीएस पेपर थ्री में अगर बात करें तो इंफ्रास्ट्रक्चर को लेके बात करी गई है, भाई संरचना जिसको हिंदी में कहते हैं, यही है ना सिलेबस, हमें तो सिलेबस याद है, आप, आप अपना देखो, ठीक है। तो ये मतलब कि कुल मिला के जो यहाँ पे बात करी गई है। तो बीएसएनएल ने इस अवधि के दौरान अगर देखें तो एक बात पता ये निकल के आती है कि बीएसएनएल में कुल मिला के जो जीरो पॉइंट थर्टी परसेंट जो है वो खोते जा रहे हैं।
हर महीने कहीं ना कहीं 0.30% जो वायरलेस जो ग्राहक हैं इसके बीएसएनएल के, वो कहीं ना कहीं क्विट कर दे रहे हैं कि नहीं हम बीएसएनएल नहीं लेंगे, हम तंग आ गए हैं। लेकिन वहीं पे हमें ये भी पता चलता है कि एयरटेल और जियो जैसे कस्टमरों के, के पास, मतलब इन टेलीकॉम कंपनी के पास zero point four three percent जो वायरलेस ग्राहक ज्यादा आ रहे हैं, मतलब कि हर महीने के जो कुल मिला के अगर हम बोलें तो, अगर हम बात करें तो, तो यही राष्ट्रीय निवेश, मतलब कि अगर इन्होंने एक रिपोर्ट ये दिखाई कि राष्ट्रीय निवेश संवर्धन और सुविधा एजेंसी के अनुसार भारत का दूरसंचार उद्योग दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा उद्योग हमें देखने को मिलता है। यानी कि हमें यह पता चली कि दुनिया का सबसे बड़ा जो मतलब दूसरा उद्योग, पहला नहीं है, इस चीज को याद रखना, तो दूरसंचार भारत का दूसरा मतलब दूरसंचार उद्योग दुनिया में दूसरा सबसे बड़ा उद्योग जो हमें देखने को मिलता है। साथ में ये भी बोलते हैं कि देश के अंदर कुल टेली घनत्व, यानी कि कितने लोगों के पास फोन है, वो है 84.88% के पास लोगों के पास आज के समय हमारे भारत में जो फोन है। तो जब भी प्रोस की बात आए, भारत ने बहुत अच्छा कर लिया टेलीकॉम इंडस्ट्री में ये सब, तो ये पॉइंट उठा के घुसा देना कि eighty, eighty four point eighty eight percent के हिसाब से। तो जब भी टेली, टेली को लेके जब भी कोई बात है, टेली कम्युनिकेशन को लेके, तो आप ये डेटा घुसा सकते हो। लेकिन जब इश्यूज की बात आए तो उसमें ये वाला पॉइंट घुसा दो कि ग्रामीण और शहरी में घनत्व को देखें तो काफी ज्यादा अंतर हमें देखने को मिलता है। शहरी घनत्व देखें तो मोर देन 100% है, यानी कि one three point one three four point seventy percent है। वहीं बच-, वहीं ग्रामीण क्षेत्र में देखें तो अभी भी सिर्फ 58% के हिसाब से ही लोगों के पास मोबाइल्स हैं, यानी कि ये हमें जो है देखने को मिलता है। यानी ग्रामीण क्षेत्र में 58%, शहरी क्षेत्र के अंदर देखें तो हमें one three four point seventy percent के हिसाब से जो हमें चीजें देखने को मिलती हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आता है उद-, उद्यमियों को उत्पी-, उत्पीड़न से बचाने के लिए वन्य जीव संशोधन जो यहाँ पे किया गया है। कंटास ये है, देखो बाकी आप पढ़ लेना, आपके सामने सब कुछ लिखा गया, मैं आपको बता देता हूँ सिर्फ। देखो दोस्तों ये हुआ कि अभी हमारा जो है एक्ट, इन्वायरमेंट एक्ट को जो है यहाँ पे अगर बात करें तो उसको अमेंडमेंट करने की कोशिश करी जा रही है। उस एक्ट में ये लिखा है कि अब जो है लोगों को जेल में नहीं डालेंगे, जेल की जगह सिर्फ हम 500 गुना जो है यहाँ पे फाइन जो है यहाँ पे सबमिट यहाँ पे, यहाँ पे करेंगे। इसके पीछे इन्होंने ये तर्क दिया, जो मिनिस्ट्री ये यहाँ पे ये कहती है कि आज तक ऐसा कोई इन्वायरमेंट लॉ के अंदर ऐसा कोई कॉर्पोरेट नहीं है जिसको हमने कभी जेल भेजा हो। मिनिस्ट्री ये कहती है कि आज तक जब से इन्वायरमेंट मिनिस्ट्री बनी है अभी तक कोई ऐसा नहीं है कि हमने कॉर्पोरेट घराने को जेल में भेजा हो। तो फिर जेल का सिद्धांत क्यों, जिसके अंदर 5 साल की सजा हो, 1 लाख तक का फाइन हो और साथ में उसको एक्सट्रीम सिचुएशन में 7 साल तक की जो है सजा जो है हम कुल मिला के कर सकते हैं। तो इसी चीज को लेके यहाँ पे, इसी चीज को लेके कुल मिला के जो है अगर बात करें तो मतलब बात यहाँ पे जो है करी यहाँ पे जा रही है इसी चीज को लेके। ठीक है, फिर यहाँ पे हमें कुछ कंसर्न्स देखने को ये मिलते हैं दोस्तों।
जो कंसर्न्स हमें ये देखने को मिलते हैं, देखो बहुत अच्छा एनालिटिकल पॉइंट हमें देखने को मिला है, ये कुछ तीन पॉइंट हमें बहुत ज्यादा अच्छे हमें देखने को मिले। इसमें वो ये कहते हैं कि एक रिसर्च के हिसाब से, विश्लेषण के हिसाब से जिन्होंने रिसर्च करी वो करी centre for science and environment ने एक विश्लेषण किया। इन्होंने ये बोला कि भारतीय अदालतों ने पर्यावरण उल्लंघन के मामले के बैकलॉग को निपटाने में 9 से लेके 33 साल के बीच का समय लिया। यानी जो भी पर्यावरण के जो, जो भी अगर मान लो कि पर्यावरण को लेके कोई बैक अगर चला गया केस, तो उसमें कहीं ना कहीं 9 से लेके 33 साल लग जाते हैं। ये इनका एक रिसर्च, एक एनालिसिस यहाँ पे देखने को मिल रहा है। साथ में वो ये भी कहते हैं कि 2018 की शुरुआत से ही करीब 45,000 मामले सुनवाई के लिए लंबित हैं। यानी आज भी 2018 के बाद से देखें तो कहीं ना कहीं अड़तालीस हजार, सॉरी पैंतालीस हजार जो मामले हमारे वो कहीं ना कहीं जो है लंबित हमें जो देखने को मिल रहे हैं। और कहीं ना कहीं इस वर्ष यानी कि दो हज़ार, इस वर्ष 2022 में करीब 35,000 मामले जो है नए मामले हमें देखने को मिले हैं। और बहुत अच्छा पॉइंट ये देखा मुझे, ये बोलते हैं कि 7 पर्यावरण कानूनों में से 5 में 90% से अधिक मामलों की सुनवाई के लिए, जो भी इनके कानून है, जो भी इनके डायमेंशन हैं, जो भी उनका मतलब कानून है, उसको लेके वो ये कहते हैं कि 7 कानून में से 5 में 90% केस फाइल उसी, उसी कानून को, उसी मतलब उसी पर्टिकुलर अगर बात करें तो कानून को लेके यहाँ पे जो केस जो फाइल हो, हुआ है और जिसमें 90% जो है मामले जो देखने को मिलते हैं। तो जब भी इश्यूज को लेके बात करी जाए, इन्वायरमेंट के इश्यूज को लेके, जब भी जिस पेपर 3 को लेके बात करी जाए, जब भी कोई क्वेश्चन आए इन्वायरमेंट को लेके, तो पूरा का पूरा उठा के 3 पॉइंट तो पहले फटाफट चेप दो, अगर याद कर सकते। देखो डेटा याद रहे ना रहे इट्स ओके, लेकिन आपके थॉट्स याद होने चाहिए कि देखो किस कहाँ आप कितने आप डेप्थ में जो है द हिंदू जो है यहाँ पे बताते हैं। तुम्हें क्या लगता है दैनिक जागरण बता देगा? कभी जिंदगी में नहीं बता सकता दैनिक जागरण इस चीज को। तो द हिंदू ने इतनी डेप्थ बात जो है हमें यहाँ पे, इसलिए मैं कहता हूँ द हिंदू को पढ़ेंगे तो अच्छा रहेगा। ठीक है, नेक्स्ट चलते हैं। अब आते हैं दोस्तों नेक्स्ट टॉपिक है यहाँ पर किशोर गर्भावस्था के बारे में चिंतित है। तो ऑफकोर्स जीएस पेपर 1 वुमेन्स, साथ में जीएस पेपर 2 कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली वहां पे भी वुमेन्स को लेकर बात करी जाती है। तो कह सकता हूं कि जीएस पेपर 1 और जीएस पेपर 2 में कहीं ना कहीं इसको वुमेन्स का जहां भी टॉपिक आ जाए, चिंता को लेकर बात आ जाए, इश्यूज को लेकर बात आए, तो आप यहाँ पे इस पॉइंट्स को लिख सकते हो। इश्यूज क्या क्या जीएस पेपर 2 में इश्यूज क्या क्या हो सकते हैं। देखो यहाँ पे पूरी व्यवस्था ये बनाई गई है। देखो पहले तो ये समझो, डब्ल्यू एच ओ के अनुसार 20 वर्ष से कम उम्र की महिला जब गर्भावस्था हो जाती है, मतलब कि जब वो प्रेग्नेंट हो जाती है, ठीक है, तो जब प्रेग्नेंट हो जाती है तो उसको मतलब कि किशोर गर्भावस्था के रूप में भी जो जाना जाता है। यार 20 साल क्या होती है यार, कुछ नहीं होता यार, बच्चा यार ट्वेल्थ पास करता है, सत्रह अठारह साल का होता है, सेकंड ईयर में ही प्रेग्नेंट होगी, क्या यार, ठीक है, हमें थोड़ा सोचना पड़ेगा आगे। तो उसी चीज को लेके यहाँ पे ये पता चलता है कि इन्होंने काफी ज्यादा कारक, मतलब इन्होंने कई कारकों की पहचान भी करी है जो विवाहित किशोरों और युवा महिलाओं के बीच गर्भ निरोधकों को कम उपयोग की व्याख्या करते हैं, जिसमें दो कारण बताए। एक तो बाल विवाह सबसे ज्यादा देखने को मिलता है, यार मेट्रो सिटीज को छोड़ दो और कुछ अच्छी सिटीज को छोड़ दो, बाकी हर जगह बाल विवाह देखने को मिलता है। तो लोग सोचते हैं सोलह सत्रह साल क्योंकि जवान हो गई है कर दो शादी, क्योंकि महिला क्या कि परिवार वाले क्या होता है ना, बेचारे गरीब होते हैं, एक तो मजबूरी उनकी भी है कि पिंड छूट जाए, तो इस तरह की बात की बस पिंड शादी हो जाए, जो करना है पढ़ेगी लिखेगी अपने ससुराल में जाके करे। तो ये जो माइंडसेट होते हैं ना, देखो यहाँ पर पढ़े लिखे लोग बहुत कम सोचते हैं ऐसा। जो पढ़ा लिखा लोग होगा वो बोलेगा नहीं भाई मेरी बेटी है कभी पच्चीस साल से नीचे नहीं भेजूंगा, चाहे कुछ भी हो जाए, जब मैं पैरों पे खड़ी नहीं हो जाएगी जब तक मैं नहीं भेजूंगा। लेकिन अब एक लेबर आदमी है यार, वो ऑटोमेटिक इतने, इतने लोगों का पेट पाल रहा है, उसको बेचारा क्या सोचेगा यार चलो ठीक है अच्छा रिश्ता मिल गया कर दो। तो हमें दोनों एस्पेक्ट से सोचना है कि कहीं ना कहीं इनके माँ बाप की गलती भी नहीं, उनकी मजबूरियां कराती हैं। अगर किसी पास पैसा हो तो वही मैं क्यों भेजूं फिर, मेरी बेटी पच्चीस साल तक करेगी, क्या दिक्कत है। तो समझे मेरी बात को। तो ऐसा नहीं, हमें दोनों एस्पेक्ट से समझने की कोशिश ये करनी चाहिए। तो इन्होंने ये बोला कि तो बाल विवाह देखते हैं, साथ में किशोर व्यवस्था सबसे बड़ी प्रॉब्लम देखने को मिलती है कि ठीक है अब कानून डर सर, आ, सरकारी कानून है अठारह साल से नीचे नहीं कर सकते हैं तो कोई नहीं, साढ़े अठारह में करा दो शादी, कानून से भी बच जाएंगे, ताकि कल को कोई ये ना बोले कि बाल विवाह में कर दिया। तो ये दो कानून मतलब दो मुख्य कारण जो है इनकी सबसे ज्यादा किशोर गर्भावस्था के हमें चिंताजनक हमें कारण देखने को मिलते हैं, जिसमें आपका बाल विवाह, ठीक है, एक बाल विवाह और दूसरा एक आपका किशोर गर्भावस्था में जो देखने को मिलता है। फिर डेटा ये बताते हैं कि एक सौ अठारह से अधिक जिलों में ने किशोर गर्भावस्था के उच्च प्रतिशत की सूचना दी। उच्च प्रतिशत, यहाँ पे जो भी बात है प्रतिशत में है, यानी कि बिहार में करीब उन्नीस प्रतिशत, पश्चिम बंगाल में पंद्रह, असम में तेरह, महाराष्ट्र में तेरह, झारखंड में दस, आंध्र प्रदेश में सात और त्रिपुरा में चार, ये कुछ प्रतिशत देखने को मिले कि यहाँ पर बाल विवाह मतलब कि यहाँ पर सबसे ज्यादा जो है गर्भावस्था में प्रेगनेंसी यानी कि टीन प्रेगनेंसी को लेके सबसे ज्यादा बिहार, उसके बाद पश्चिम बंगाल, असम, महाराष्ट्र, झारखंड, ये सब चीजें हमें देखने को मिलती हैं। फिर इसके अतिरिक्त इन्होंने ये भी बोला कि भारत के चौवालीस परसेंट से अधिक जिलों में अट्ठारह वर्ष की आयु से पहले विवाह करने वाली महिलाओं के लिए उच्च प्रतिशत की यहाँ पे जो सूचना दी गई है, जिसमें बिहार, पश्चिम बंगाल, झारखंड, असम, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, महाराष्ट्र में दो दो जिले भी जो इसमें कुल मिला के जो शामिल हमें देखने को मिलते हैं। फिर नेक्स्ट आते हैं, इन्होंने ये भी बोला आगे कि जनसंख्या वृद्धि में भारी गिरावट आ रही है, यानी जो हमारी जो हमारी जो इंडियन पॉपुलेशन है इन फ्यूचर में जो है उसमें गिरावट देखने को मिलेगी मिलेगी, ठीक है। फिर साथ में वो ये भी कहते हैं कि सरकार ने कहा है कि पुरुष जो पुरुष के गर्भ निरोधक होते हैं, विधियां होती है, काफी हद तक कॉन्डम तक ही सीमित है। यानी कि आपको पता होगा कि पॉपुलेशन कंट्रोल करने के लिए दोस्तों कि कहीं ना कहीं कॉन्डम्स का जो है ज्यादा अच्छा खासा जो यूज किया जाता है। हालांकि गवर्नमेंट भी जो गर्भ निरोध कॉन्डम्स को फ्री में डिस्ट्रीब्यूट भी करती है, ऐसी बात नहीं है। तो कॉन्डम से क्या होता है, ठीक है कॉन्डम से, पर लेकिन यहाँ पर भी एक सामाजिक समस्या है कि काफी लोग बोलते हैं कि लाइक कॉन्डम क्यों लगाएं हम, एक तो ये भी समस्या आती है। दूसरा, कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो बोलते हैं कि नहीं इससे ज्यादा आनंद नहीं आता है, कुछ ऐसे भी लोग होते हैं, तो जिसके कारण वहां की लड़कियां जो ना मतलब कि ना चाहते हुए प्रेग्नेंट हो जाती हैं। तो इसलिए कहीं ना कहीं कॉपर टीज मतलब कि अगर बात नसबंदी टाइप की चीजें और इस तरह से चीजें, कुछ इस तरह की चीजें लानी चाहिए ताकि नसबंदी हो तो ला भी पाँच तीन चार साल के लिए करा लो, आप भी फ्री रहो, ताकि टेंशन ना हो, परिवार ना बढ़े, जिम्मेवारियां पहले आप उठा लो, फिर उसके बाद आप, आप अपनी लाइक फैमिली प्लानिंग पे ज़्यादा फोकस करना। तो कुछ इस तरह की विधियां जो है सरकार को लानी चाहिए। एक डेटा ये भी निकल के आया कि पुरुष नसबंदी सिर्फ जीरो पॉइंट थ्री परसेंट ही है यार, एक परसेंट भी लिटरली पुरुष कराते ही नहीं है। <coughs> सॉरी। तो ये सब चीजें हमें जो देखने को यहाँ पे मिलती हैं। और हालांकि इन्होंने ये भी बोला कि इस दृष्टि में आधुनिक गर्भ निरोधक को उपलब्ध कराने के लिए निजी क्षेत्र का उपयोग करने की योजना भी जो यहाँ पे शामिल है, जिसमें गोलियों में निजी क्षेत्र का योगदान, ठीक है, करीब 45% है। जो गर्भ निरोधक गोलियां होती हैं उसमें जो निजी क्षेत्र का जो योगदान है करीब, वो करीब 45% है। और साथ में कॉन्डम्स का जो निजी क्षेत्र का जो योगदान है वो करीब 40% का जो हमें कुल मिला के जो हमें देखने को मिलता है। आगे बढ़े, चलिए फिर हमें देखो देखो दोस्तों तुनिशा को लेके बात करी गई है। तुनिशा का मैंने आपको ओवरव्यू बता दिया था, वही है कि तुनिशा देखो ये रहा, <clears throat> ठीक है, ये है, ये आपका लीबिया हो गया, ये अल्जीरिया के साथ इसकी बॉर्डर्स लगे हुए हैं, ये रहा तुनिशिया, इसके बगल में इटली है, ये मेडिटेरेनियन सी है। तो ये हमारा, हमने इसकी जो है मैपिंग हमने जो है देख लिया। अब यही हुआ है कि आधिकारिक तौर पर तुनिशिया गणराज्य कहा जाता है, ये माग्रेब क्षेत्र में स्थित है अफ्रीका के, दक्षिण अफ्रीका, दक्षिण, दक्षिण पश्चिम में अल्जीरिया के साथ और दक्षिण पूर्व में लीबिया के साथ सीमाएं से साझा करता है, जैसे हमने बता दिया। महासागर में स्थित है, भूमध्य सागर में। इसकी राजधानी तुनिश है। तुनिश आपकी देखो तो यहाँ पे इसकी जो है तुनिश आपकी जो इसकी राजधानी है, जो एटलस पर्वत के पूर्वी विस्तार के अंतर्गत आती है। पॉपुलेशन की बात करें तो डेढ़ करोड़ के आसपास है, दिल्ली से भी आधी आधी पॉपुलेशन है। उसकी तुनिशियन मुद्रा जो हमें दिनार जो है कुल मिला के देखने को मिलती है। प्रमुख कारण हमें विद्रोह के वही देखने को मिलते हैं कि आ, इस मतलब कि ये बोलते असंतोष है ज्यादा केंद्र को लेके, जिसमें रोजगार एक अधिकार है, आसान नहीं, इस तरह के स्लोगन्स वहाँ पे तुनिशिया के अंदर काफी ज्यादा फेमस हमें देखने को मिले हैं। और वहाँ पे अगर बात करें तो लोक ना, मतलब लोकतांत्रिक रूप से निर्वाचित राष्ट्रपति कास सैयद, ठीक है, और उनकी सरकार पर वादों को पूरा ना करने को लेकर देश को दिवालेपन की ओर ले जाने का आरोप भी जो कुल मिला के जो जब अरब स्प्रिंग होता है 2011 के बाद, तो 2012 में इलेक्शंस हो गए थे, वहां पे प्रेसिडेंट जो है साद हो गए थे। फिर बड़ी बड़ी बातें करके आगे आए, लेकिन वो एट द एंड वो फ्लॉप हो गए। तो इसलिए वहां पे जो है अब जो है प्रो डोमेस्टिक को लेकर जो बात करी जा रही है, इसलिए वहां पे इलेक्शंस हो रहे हैं। तो इस चीज को लेकर कुल मिला के इसी कंटेस्ट में हमारे लिए ये चीजें जो है थोड़ी सी इंपॉर्टेंट हमें देखने को मिलती हैं। फिर दस वर्ष से पहले रोजगार स्वतंत्रता गरिमा के नारे के साथ हुई क्रांति के साथ अब युवाओं में मतलब कि कुल मिला के बोले तो कुछ हासिल नहीं हुआ, तो ये सब चीजें बेरोजगार को लेकर ज्यादा बात करी जा रही है, बेरोजगारी ज्यादा है युवाओं के अंदर, तो इसलिए वहां पे अब जो इस तरह के इवेंट्स जो है देखने को हमें मिल रहे हैं। नेक्स्ट आते हैं सीविड। पहले समझो सीविड होता क्या है दोस्तों। ये होता है सीविड। सीविड <clears throat> का मतलब है, देखो ये तो है फोटोग्राफी सीविड अच्छी वाली, और ये एक्चुअल में है कि सीवीड होता क्या है। फिर इसकी सब्जी जो है ऐसे बनती है, मतलब इसको खाया भी जाता है। Proteins, high rich protein, fibre, मतलब समझ रहे हो ना, अच्छी अच्छी चीजें। जितना ज्यादा दुर्लभ होगा उतनी ज्यादा इसकी मांग ज्यादा होगी। तो ये कुल मिला के एक समुद्री घास की तरह है। आप देखो ध्यान से, शैवाल बोल लो, घास बोल लो, व्हाट्सएवर जो भी बोल लो, इसको मतलब खाया जाता है। अगर मुझे मिलेगा खाने को, क्या मैं खाऊंगा? हाँ, मैं भी ट्राई करूंगा यार, क्या दिक्कत है, ठीक है। तो कुल मिला के सीवीड को देखो, ये है दोस्तों, ये एक ऐसा क्षेत्र है, ये पहले पहले हम कहाँ बात कर रहे हैं, ये हम बात कर रहे हैं जीएस पेपर थ्री की। जीएस पेपर थ्री में जब भी कोई एग्रीकल्चर को लेकर टॉपिक आ जाए, ध्यान से समझना। आपने मान लो एग्रीकल्चर को लेकर रिफॉर्म लिख दिया, ये लिख दिया, आगे का रास्ता लिख दिया, तो वहां पे एक पॉइंट घुसा देना सीवीड का, जिसको समुद्री शैवाल भी कहते हैं। तो जब आप एक पॉइंट एक्स्ट्रा घुसा दोगे ना, तो आपको देखना आधे मार्क्स जरूर मिल जाएंगे। क्यों? ये फैक्ट है, क्योंकि आपको आधे मार्क्स यहाँ पे कुल मिला के जो अगर बात करें तो आपको जो मिलेंगे मिलेंगे। तो सीवीड ने अभी देखो यहाँ पे ये होता है कि मोटा मोटा ये समझो कि सीवीड जो है कुल वैश्विक उत्पादन का 57% हिस्सा चीन के पास है। जो भी वैश्विक उत्पादन हो रहा है 57% चीन, 28% इंडोनेशिया, इसके बाद दक्षिण कोरिया। भारत सिर्फ 0.01%, 0.02% के हिसाब से जो इसका उत्पादन कर रहा है। क्यों? जागरूकता नहीं है। ऐसा नहीं है कि टैलेंट की कमी है, नहीं, भारत में टैलेंट की कमी नहीं है। <laughs> टैलेंट की कमी होती तो गूगल का सीईओ इंडियन थोड़ा होता, ठीक है। तो इसलिए यहां पर यह पता चलता है कि जागरूकता की कमी है, टैलेंट की कमी यहाँ पे भी बिल्कुल भी नहीं है। तो 2021 में प्रयोगी सूचना पूर्वानुमान और मूल्यांकन परिषद TIFAC ने एक सीवीड मिशन को शुरू किया। मिशन क्या हुई? अच्छी अच्छी बातें उगाएंगे, इतना खेती करेंगे, ये करेंगे, वो करेंगे, वो मिशन आप पढ़ लेना, वो मैं उसमें वहां पे नहीं है। हमें ये पता चलता है कि तमिलनाडु, गुजरात के तटों तथा लक्षद्वीप और अंडमान निकोबार में ये जो आसपास जो सीवीड की प्रचुर मात्रा पाई जाती है। अगर हम भारत का मैप बनाएं, ठीक है, मान लो रफ मैंने मैप बना दिया, तमिलनाडु आपका ये हो गया, ठीक है, गुजरात आपका ये वाला एरिया हो गया, आपका लक्षद्वीप आपका ये वाला एरिया हो गया, और आपका अंडमान आपका ये वाला एरिया हो गया। तो यहां पर अगर हम बात करें तो कुल मिला के जो अगर बात करें तो सीवीड्स की जो प्रचुर मात्रा जो हमें देखने को मिलती है। फिर इसके बाद <clears throat> अगर हम देखें तो हमें यह देखने को मिलता है सीवीड के बारे में कि समुद्री शैवाल को सीवीड कहते हैं, ठीक है, फटाफट समझाता हूं। यह शैवाल जड़, तना और पत्तियों सहित बिना फूल वाले होते हैं, जो समुद्री परिस्थिति तंत्र में प्रमुख भूमिका जो है निभाते हैं। भाई बाकी इनमें पोषक तत्वों की प्रचुर मात्रा होती है, ठीक है, ये अपने शरीर के प्रत्येक हिस्से में ऑक्सीजन मुक्त करते हैं, तो बहुत अच्छी बात है। समुद्री शैवाल सौर प्रकाश के प्रकाश संश्लेषण और समुद्री जल में मौजूद पोषक तत्वों के माध्यम से पोषण प्राप्त करते हैं। समुद्र में अधिक घनत्व वाले पानी के नीचे पाए जाने वाले बड़े और लंबे समुद्री शैवाल के जंगलों को जो कैल्प वन कहते हैं, यानी कि जब बहुत हाई हाई ऊंचे ऊंचे होते हैं ना समुद्री शैवाल, तो उनको फिर कैल्प वन के तौर पे जो यहाँ पे बोला जाता है। सीवीड पानी के नीचे जंगलों का निर्माण करते हैं, जिन्हें कैल्प फॉरेस्ट भी कहा जाता है, और यह जंगल मछली, घोंघे आदि के लिए एक तरह से नर्सरी का, मतलब एक तरह से पॉपुलेशन का वहां पे ग्रोथ करने का जो है कुल मिला के जो है यहाँ पे काम यहाँ पे करते हैं। अवस्था की बात करें तो समुद्री शैवाल ज्यादातर अंतर्ज्वारीय क्षेत्र में, ठीक है, जिसको इंटरटाइडल जोन उथले तथा गहरे समुद्री पानी में पाए जाते हैं। इसके अलावा ज्वारमुख एस्चुरी में और बैक वाटर में भी जो है पाए जाते हैं। दक्षिणी मन्नार की खाड़ी गल्फ ऑफ मन्नार में चट्टानी अंतर्ज्वारीय क्षेत्र और निचले अंतर्ज्वारीय क्षेत्रों में कई समुद्री प्रजातियां समृद्ध आबादी जो है यहाँ पे कुल मिला के में देखने को मिलती है। फिर हमें ये पता, पता चलता है कि देखो अब इसमें क्या है, सीवीड में विटामिन है, खनिज है, फाइबर है, ये सब चीज़ें जो है स्वादिष्ट होते हैं खाने के लिए। औषधि उस, उस, औषधि के लिए भी जो काम किया जाता है, जिसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी अगर बात करें, एंटी माइक्रोफिबियल एजेंट विद्यमान होते हैं। इनके ज्ञात औषधि प्रभाव हजारों वर्षों में विरासत में जो है यहाँ पे पाने मतलब पाए जाते हैं। साथ में सीवीड में कैंसर से लड़ने वाली शक्तिशाली एजेंट्स भी जो हमें पाए जाते हैं। अतः शोधकर्ताओं को उम्मीद है कि ये अंतर लोगों के घातक ट्यूमर और लुकेमिया के उपचार के लिए भी प्रभावी यहाँ पे हो सकते हैं। फिर हमें ये भी पता चलता है कि सीवीड आर्थिक विकास में भी सहायता करते हैं, काफ़ी अच्छी अच्छी चीज़ें देते हैं। फिर जैव संकेतक के रूप में भी काम करते हैं कि अगर ज़्यादा एल्गी ब्लूम हो गया तो ये मर जाएंगे, तो उस चीज़ को समुद्री कच्चे कचरा ज़्यादा हुआ तो वहाँ पे ये मतलब ज़्यादा नहीं पन पाएंगे। तो एक तरह से अगर बात करें तो जैविक संकेतक के पॉजिटिव रूप में भी जो है कुल मिला के जो काम यहाँ पे करते हैं। आयरन आयरन सिक्वेटर्स के रूप में भी काम करते हैं, ऑक्सीजन और पोषक तत्व की पूर्तिकर्ता के रूप में भी जो है कुल मिला के आप भाई पढ़ लेना, इसमें फिर मैं क्या बोलूँ जो लिखा हुआ है सिर्फ। मैथ की बात करें, अगर एक अनुमान के अनुसार यदि सीवीड की खेती भारत के अन्य आर्थिक क्षेत्र के रूप में 10 मिलियन हेक्टेयर या फिर 5% भी अगर बढ़ा दी जाए तो कम से कम 5 करोड़ लोगों को रोजगार देगा, एक नया सीवीड उद्योग स्थापित हो सकता है, एक राष्ट्रीय जीडीपी में बड़ा योगदान दे सकता है, समुद्री उत्पादों में वृद्धि कर सकता है, शैवालों की जल क्षेत्रों में अनावश्यक भरमार को कम कर सकता है, लाखों टन कार्बन डाइऑक्साइड को अवशोषित कर सकता है और जैव ईंधन में 6.6 टन करब ये कर सकता है। ये कुछ पॉइंट जो हमें देखने को मिलते हैं। अब समझते हैं हानि। हानि हमें ये देखने को मिलती है दोस्तों कि समुद्री शैवाल की कुछ दुर्लभ प्रजातियां जो है प्रवाल भित्तियों को तोड़ के नाश कर देती हैं। पेप्सिको एक अमेरिकन बहुराष्ट्रीय द्वारा इस क्षेत्र में समुद्री शैवाल की एक विदेशी आक्रामक प्रजाति जिसको कपाइकस, ठीक है, अल्वारेजी, ठीक है, ये नाम है, कि खेती से समुद्री जीवों के लिए गंभीर खतरा पैदा यहाँ पे हमें जो है देखने को मिला है। इसने धीरे धीरे प्रवाल भित्तियों को नष्ट करना भी जो शुरू यहाँ पे कुल मिला के कर दिया। और साथ में मछुआरों समूह की ज्यादातर महिलाएं इन द्वीपों के आसपास रोजाना समुद्री शैवालों को एकत्र करती हैं और ऐसा करने से प्रवाल को भी काफी ज्यादा मतलब मोटा मोटा आप ऐसा समझो कि कहीं ना कहीं हमें जो है प्रवाल को लेके काफी ज्यादा जो है कुल मिला के जो हमें दिक्कत जो है देखने को हमें मिली है। तो ये सब चीज है। साथ में एक और पॉइंट ये देखने को मिलता है कि मैकेनिकल ड्रेजिंग। मैकेनिकल ड्रेजिंग का मतलब दोस्तों ऐसा समझो कि मान लो शिप है, इसके नीचे लकड़ी डाल के सामान जब उठाया जाता है तो इससे भी सवाल टूट जाते हैं। मान लो शिप है, यहाँ पे शिप खड़ा है, फिर रस्सी से बांध के जब हैवी जब चीजें उठाई जाती हैं, ठीक है, तो उससे भी काफी ज्यादा जो है नुकसान जो है कुल मिला के देखने को मिलता है।
फिर आगे की राह में यही सब बोला है, इसको पढ़ लीजिएगा अपने हिसाब से, ठीक है, कि आई आई यू सी एन की लिस्ट में भी डाला जाए ताकि इसको पता चल सके। 2014 में भी काम किया गया, 2005 में भी जो कुल मिला के काम किया गया, तो उसको आप देख लीजिएगा। आगे बढ़ते हैं। देखो अब यह पीटी ओरिएंटेड समायोजित यानी कि एडजस्टेड ग्रॉस रिवेन्यू क्या होता है और समायोजित सकल राजस्व क्या होता है, इसको पढ़ेंगे। और सार्क के बारे में पहले पहले फटाफट सार्क के बारे में देख लेते हैं। देखो दक्षिण एशिया क्षेत्रीय संगठन अगर बात करें, सार्क की स्थापना 8 दिसंबर 1985 को ढाका में सार्क चार्टर पर हस्ताक्षर करने के बाद हुई थी। सार्क में अगर देखें तो आपका इंडिया, नेपाल, भूटान, ठीक है, बांग्लादेश, आपका श्रीलंका, मालदीव, पाकिस्तान और अफगानिस्तान भी है। तो यहाँ पे ध्यान रखिएगा, यहाँ पे ट्विस्ट पता कहाँ पे आता है सबसे ज्यादा अगर बात करें, ठीक है, तो ट्विस्ट अगर देखें तो कहीं ना कहीं इसको म्यांमार का भी नाम, नाम ले लेते हैं लोग, ठीक है, तो इस चीज को ध्यान रखना। तो जब भी म्यांमार का नाम लिया जाएगा तो सार्क के अंदर जो है म्यांमार का जो है कुल मिला के इसमें नहीं है। इसका सचिवालय जो मेन है काठमांडू में है, ये चीज को याद रखना कि न्यू दिल्ली में नहीं है। इसका जो है कुल मिला के जो हमें काठमांडू में जो सबसे ज्यादा हमें जो है देखने को यहाँ पे मिलता है। वर्तमान में सार्क के 9 पर्यवेक्षक देश भी हैं, जिसमें ऑस्ट्रेलिया, चीन, यूरोपियन संघ, Iran, Japan, Korea, Mauritius, Myanmar और संयुक्त राष्ट्र। ये म्यांमार जो है, ये ध्यान रखना दोस्तों, ये पर्यवेक्षक के रूप में यानी कि ऑब्जर्वर के रूप में जो है यहाँ पे अगर बात करें तो काम करता है। इस चीज को आपने सबसे ज्यादा जो है कुल मिला के जो आपने यहाँ पे जो है ध्यान आपने रखना है। फिर इसके बाद मैपिंग के पे देखें फटाफट, तो मैपिंग पे हमें ये देखने को मिलता है कि हमने केन्या को देखा, केन्या से होके इक्वेटर गुजरता है, पहली बात, ठीक है, केन्या से हमारे इक्वेटर गुजरता है। केन्या क्योंकि अभी फेसबुक को लेकर न्यूज़ में था, तो केन्या के बॉर्डर में देखो तो सोमालिया है, सोमालिया आपकी यानी कि ये आपका सोमालिया है, ठीक है, ये आपकी लेक विक्टोरिया है, ये वाली आपकी लेक आपकी जो कुल मिला के विक्टोरिया देखने को मिल रही है। ये आपका तंजानिया है, यानी जो नीचे वाला एरिया आपका यहाँ पे तंजानिया देखने को मिलता है, ठीक है। फिर इसके बाद और क्या, फिर आपका यहाँ पे युगांडा जो है देखने को मिलता है, यहाँ पे साउथ सूडान देखने को मिलता है, ठीक है, और आपका ये इथोपिया आपको देखने को मिलता है। तो दोस्तों ये मैपिंग थोड़ी सी करते रहा करो ताकि आपको चीजें जो है सही आ जाए। अब फटाफट यहाँ पे चलते हैं, जो हमारा एडजस्टेड ग्रॉस रिवेन्यू क्या होता है। देखो दोस्तों होता क्या है, वैसे समझो एक लाइसेंस होता है, एक शुल्क होता है जो सरकार जो है लेती है। वो दूरसंचार की जो कंपनियां होती है, जैसे भारतीय हो गया, एयरटेल हो गया, जियो हो गया, जो भी है, ठीक है, तो इनसे जो है जब शुल्क जो है लिया जाता है किस पे, एडजस्टेड ग्रॉस रिवेन्यू के तौर पे जब लिया जाता है, इसमें ये बोलते हैं कि एजीआर उपयोग और लाइसेंस शुल्क है जो दूरसंचार ऑपरेटर से दूर दूरसंचार विभाग द्वारा जो है डॉट द्वारा जो वसूला जाता है। टेलीकॉम ऑपरेटरों को केंद्र को राजस्व हिस्सेदारी के रूप में लाइसेंस शुल्क और स्पेक्ट्रम शुल्क का जब भुगतान यहाँ पे जो करना होता है, ये राजस्व हिस्से की गणना करने के लिए उपयोग की जाने वाली राजस्व राशि को ही जो कुल मिलाकर हम एडीजीआर जो है कहते हैं। बाकी आपके सामने देख लीजिएगा। तो आज की वीडियो का इतना ही। Thank you and thank you for watching my video.